नमस्कार शिक्षार्थियों, आप सभी का NIOS स्टूडियो में स्वागत है। आज हम बात करेंगे लाइब्रेरी साइंस के उच्चतर माध्यमिक विषय के सूचना के स्रोत के बारे में। तो आइए शुरू करते हैं आज का विषय। शिक्षार्थियों, आप सभी को पता होगा और आपने ये अपनी रोज़मर्रा के जीवन में अनुभव भी करा होगा कि हमें हर अपने हर काम में, हर एक्टिविटी में सूचना की आवश्यकता होती है। अगर आप छात्र हैं तो भी आपको सूचना चाहिए। किस प्रकार की सूचना? विभिन्न प्रकार की सूचना। आपको अपनी पढ़ाई से संबंधित सूचना चाहिए हो, होती है। और अगर आप परीक्षा देने जा रहे हैं तो ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है जानना कि परीक्षा कब से शुरू है, क्या सेंटर है। और अगर आप कहीं सफ़र कर रहे हैं तो जैसे आप गाड़ी में सफ़र करते हैं तो जीपीएस क्या है, ये भी एक तरह की सूचना आपको प्रदान करता है। और अगर आप शोध कर रहे हैं तो भी आपको अपने क्षेत्र से संबंधित आवश्यक सूचना चाहिए। कभी आपने ये सोचा है, कभी ये आपने जानने की कोशिश करी है कि सूचना कैसे सूचना कैसे उत्पन्न होती है, फिर सूचना का कैसे आदान प्रदान होता है, कैसे सूचना का प्रसार होता है। तो आपके लिए ये जानना आवश्यक है कि जब हम शोध करते हैं या जैसे कि आर एन डी इंस्टीट्यूशंस या यूनिवर्सिटीज़ में जो शोध होता है, जो विद्यार्थी शोध करते हैं, उस शोध में जो वो फाइंडिंग्स पाते हैं उसको वो कैसे प्रसार करते हैं, उसको लोगों तक कैसे पहुंचाते हैं, उसको वो पत्रिकाओं में छापते हैं। तो इस तरह सूचना शोध के दौरान उत्पन्न हुई, जिसको पत्रिकाओं के द्वारा लोगों तक पहुंचाया गया। इसके अलावा ये भी जानना बहुत ज़रूरी है कि सरकार के विभिन्न विभागों में, दफ्तरों में जो काम होता है उसमें भी बहुत सारी सूचना उत्पन्न होती है। और क्या कार्य हो रहा है, जैसे कि क्या योजनाएँ सरकार बना रही है जनता के लिए, और क्या उनके लिए स्कीम्स बना रही है, ये सारी सूचनाएँ हैं जो लोगों को जानना ज़रूरी है। तो ये सूचना नियम के सरकारी नियमों के अनुसार सारे सरकारी संस्थाओं को, सारे सरकारी संगठनों को जो वो कार्य करते हैं उससे संबंधित सूचना अपनी वेबसाइट्स पे रखनी होती है। किस लिए रखनी होती है? जिससे कि जनता, जिससे कि स्टूडेंट्स, जिससे कि छात्र उस सूचना को जान सकें, उसके बारे में जानकारी रहे उन्हें और वो उसको आगे यूज़ करें, आगे इस्तेमाल करें, आगे उस सूचना का प्रयोग करें। अब शिक्षार्थियों, अगर आप उदाहरण लें एक पुस्तकालय का, तो आपको पता है पुस्तकालय में भी विभिन्न प्रकार की सूचना होती है। जैसे कि क्या हम अपनी वेबसाइट पे सारी सूचनाएँ रखते हैं कि हमारे पास कैसा संग्रह है, हमारे कलेक्शन में क्या-क्या है, किस क्षेत्र में, किस रिसर्च एरिया में हमारा कलेक्शन है, कितनी किताबें हैं, कितनी मैगजीन्स हैं, कितने अखबार हैं। इसके अलावा हम अपनी सूचना रखते हैं कि हमारे कितने रजिस्टर्ड यूज़र्स हैं, कौन आ रहे हैं लाइब्रेरी की सुविधाएँ का इस्तेमाल करने। इसके अलावा हम अपनी वेबसाइट पे जो हम पुस्तकालय सेवाएँ प्रदान करता है विद्यार्थियों के लिए, उस सब की सूचना रखते हैं। तो देखिए, ये सूचना की बहुत बहुत महत्ता है। ये सूचना वेबसाइट पे देना ज़रूरी है जिससे कि शिक्षार्थी देश देश के जिस कोने में भी हों, देश के जिस को, कोने में क्यों, दुनिया के किसी भी कोने में हो, उन्हें पता चल सके कि एक पुस्तकालय में क्या कलेक्शन है, क्या संग्रह है और क्या सेवाएँ दी जाती हैं पाठकगण के लिए। तो आपने देखा इन विभिन्न उदाहरणों में कि हमें सूचना की रोज़मर्रा की जीवन में भी ज़रूरत पड़ती है। अगर हम विद्यार्थी हैं तो भी हमें सूचना चाहिए, अगर हम कहीं सफ़र कर रहे हैं तो भी हमें सूचना चाहिए। और आपने ये भी जाना कि नियम के अनुसार, कानून के अनुसार सभी सरकारी संस्थाओं और विभागों को वो जो भी कार्य कर रहे हैं उससे संबंधित सूचना वेबसाइट पे रखनी होती है, वेबसाइट पे देनी होती है, जिससे कि जनरल पब्लिक जान सके कि सरकारी संस्थाओं में क्या काम हो रहा है और जो वो सूचना दे रहे हैं इस वेबसाइट पे है उसका वो अपने अपने लिए उपयोग कर सकें।
तो सूचना की क्या परिभाषा है? अनुभव अथवा अध्ययन द्वारा अर्जित ज्ञान, विभिन्न स्थितियों का ज्ञान, करंट अफेयर्स का ज्ञान, किसी कार्यालय, संस्था आदि के द्वारा सूचना देने या सूचित किए जाने की स्थिति। सूचना का स्वरूप क्या होता है? सूचना तथ्य हो सकते हैं या आंकड़े हो सकते हैं या जिसको हम कहते हैं स्टैटिस्टिकल डेटा हो सकते हैं। ये सारे उदाहरण हैं सूचना के, ये सारे सूचना का स्वरूप है। मतलब डेटा जिसे हम अंग्रेजी में बोलते हैं, फैक्ट्स या डेटा का कलेक्शन या स्टैटिस्टिकल डेटा, इन सबको हम सूचना कहते हैं। सूचना को इंग्लिश में इंफॉर्मेशन कहते हैं। अब सोच, सूचना स्रोत क्या है, मतलब इंफॉर्मेशन सोर्सेज क्या हैं? तो इंफॉर्मेशन सोर्सेज वो होते हैं, वो सोर्सेज जिससे हम सूचना प्राप्त करते हैं, उन्हें इंफॉर्मेशन सोर्सेज या सूचना स्रोत कहते हैं। और इसके अंदर प्रलेख संस्थाओं के अतिरिक्त जन माध्यम, जन माध्यम मतलब मास मीडिया जैसे रेडियो और टेलीविज़न भी शामिल हैं। उदाहरण के लिए बातचीत द्वारा पत्र लेखन, टेलीफोन पर बात करना, इंटरनेट के माध्यम से जानकारी लेना या इंटरनेट, ये सारे स्रोत हैं, ये सारे सूचना प्रदान करते हैं। अब शिक्षार्थियों, आप सभी के लिए ये जानना भी आवश्यक है कि सूचना स्रोत के प्रकार कैसे हैं। टाइप्स ऑफ इंफॉर्मेशन सोर्सेज। सूचना स्रोतों को उपभोक्ताओं की विभिन्न आवश्यकताओं की पूर्ति, सूचना के विषय, प्रकार, माध्यम या स्वरूप के अनुसार व्यवस्थित किया जाता है। और हम सूचना स्रोतों को दो समूह में विभक्त कर सकते हैं। इन इंफॉर्मेशन सोर्सेज को हम दो ग्रुप्स में हम क्लासिफाई कर सकते हैं, दो ग्रुप्स में बांट सकते हैं। एक प्रलेखीय स्रोत और दूसरा हुआ अप्रलेखीय स्रोत, मतलब documentary sources and non documentary sources. प्रलेखीय स्रोत में आते हैं सूचना के सभी लिपिबद्ध स्रोत, चाहे उनका कोई भी विषय वस्तु या प्रारूप हो। मुद्रित या इलेक्ट्रॉनिक रूपों में प्रकाशित या अप्रकाशित पुस्तकें, पत्रिकाएं, मैगजीन या संदर्भ पुस्तकें शामिल हैं। ये सारे स्क्रीन पे जैसे जो उदाहरण दिए गए हैं ये सब डॉक्यूमेंट्री सोर्सेज के हैं। इसके अलावा सूचना के विषय वस्तु और भौतिक रूप के आधार पर भी डॉक्यूमेंट्री सोर्सेज का विभाजन किया जा सकता है। मतलब प्रलेखीय स्रोतों को दो भागों में विभाजित किया जा सकता है। प्रलेखीय स्रोत विषय वस्तु के अनुसार, विषय वस्तु के अनुसार मतलब documentary sources according to subject matter. विषय वस्तु का मतलब हुआ सब्जेक्ट मैटर। और इसके बाद इंफॉर्मेशन सोर्सेज के फॉर्म के अनुसार, प्रारूप के अनुसार भी हम उन्हें विभाजित कर सकते हैं। अब देखना यह है कि सूचना के प्रलेखीय स्रोत विषय वस्तु के अनुसार सूचना के सभी स्रोत जैसे कि पुस्तकें, पत्रिकाएं, लेख, शब्दकोश, समाचार पत्र, शोध प्रबंध, मार्गदर्शिका पुस्तकें। तो आप इनको कैसे हम फॉर्म्स सब्जेक्ट से कैसे कर रहे हैं, इसके क्या उदाहरण हैं? बुक्स, मैगजीन्स, आर्टिकल्स, लेख मतलब आर्टिकल्स जो पत्रिकाओं में छपते हैं, शब्दकोश आपका डिक्शनरी हुआ, समाचार पत्र न्यूज़पेपर्स, शोध प्रबंध आपका थीसिस या डेजर्टेशंस हुए, और गाइड बुक्स, डायरेक्टरीज, ये सारे एक विषय वस्तु के अनुसार उदाहरण हैं। अब शिक्षार्थियों, आपके लिए ये भी जानना जरूरी है कि सूचना के प्रलेखीय स्रोत विषय वस्तु के अनुसार तीन भागों में कैसे विभाजित किए जा सकते हैं। प्राथमिक, तृतीयक तथा सूचना के तृतीयक स्रोत, जिसको इंग्लिश में कॉमनली हम बोलते हैं प्राइमरी सोर्सेज, सेकेंडरी सोर्सेज और टेरिशरी सोर्सेज। तो शिक्षार्थियों, आपने अभी देखा कि सूचना की बहुत महत्ता है हमारे रोज़मर्रा के जीवन में, चाहे हमें कहीं सफ़र करना हो या हमें पढ़ाई करनी हो या शोध हमें करना हो, तो इस सब के लिए सूचना की आवश्यकता हमें पड़ती है। साथ में ये भी जानना ज़रूरी है सूचना क्या है। सूचना एक तथ्य है या सूचना एक डेटा है या सूचना एक जानकारी है जो हमें सही निर्णय लेने में मदद करती है। अगर हम कहीं सफ़र कर रहे हैं और हमें ये जानकारी मिलती है कि आज उधर रास्ता बंद है, तो ये आपको जानकारी मिली और इस जानकारी से आप अपना रास्ता बदल देते हैं। तो आपने जान, जो जानकारी मिली उसका इस्तेमाल करते हुए अपना निर्णय लिया और अपना रास्ता बदला। तो ये जानकारी क्या आपको कर रही है? आपको जानकारी मदद कर रही है डिसीजन मेकिंग में, अपना सही निर्णय लेने में। और शिक्षार्थियों, आपने ये भी देखा कि हम सूचना स्रोत को या जिनको हम इंफॉर्मेशन सोर्सेज भी बोलते हैं, इनको हम कैसे क्लासिफाई कर सकते हैं, कैसे विभाजित कर सकते हैं। हम इनको कर सकते हैं विभाजित कैसे? हम इनको डॉक्यूमेंट्री सोर्सेज बोल सकते हैं या नॉन डॉक्यूमेंट्री सोर्सेज बोल सकते हैं। इसके अलावा हम इनको ऐसे भी विभाजित करते हैं तीन भागों में, primary sources, secondary sources and tertiary sources. तो शिक्षार्थियों, आज के इस सेशन में आपने देखा कि सूचना की क्या महत्ता है, सूचना हमें कैसे रोज़मर्रा के जीवन में मदद करती है सही सही निर्णय लेने में। और आपने ये भी देखा कि सूचना के क्या विभिन्न स्रोत हैं, जिसको हम इंफॉर्मेशन सोर्सेज भी कहते हैं। और पढ़ने के लिए, समझने के लिए इन इंफॉर्मेशन सोर्सेज को दो भागों में विभाजित किया गया है, जैसे कि documentary sources and non documentary sources. इसके अलावा इन्हें, इन सूचना स्रोतों को या इंफॉर्मेशन सोर्सेज को प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी सोर्सेज में भी विभाजित किया गया है। शिक्षार्थियों, मैं आशा करती हूँ कि आपने इस सेशन से सूचना स्रोत के बारे में, सूचना की महत्व के बारे में कुछ जाना होगा। और हम लोग यहीं पे सेशन समाप्त करते हैं। आगे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद और नमस्कार।